Hello friends, welcome back to my channel Ekta Singh dot com. Friends, अगर आपको खाने के टेबल पर अचार दिखे तो आपकी भूख बढ़ जाती है ना? तो आज मैं आपको गोभी, गाजर और मटर का चटपटा तीखा अचार बनाना बता रही हूँ। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है और आप मेरे वीडियो पर फ़र्स्ट टाइम हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे लाइक बटन है, उसे क्लिक कीजिए। मेरे वीडियो को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ और सोशल मीडिया पर। तो आइए देखिए कैसे बनाते हैं गोभी, गाजर और मटर का चटपटा अचार। ये देखिए, ये मेरे पास एक गोभी है, इसको मैंने धो के कट कर लिया है और दो कटोरी मेरे पास मटर है और ये दो कटोरी गाजर है, मैंने इसको भी बड़े-बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है। ये कुछ अदरक है और ये हरी मिर्च है। ये देखिए, ये मेरे पास कुछ मसाले हैं, ये धनिया है, हल्दी है और मेरे पास जीरा है, पीली वाली सरसों है, काली वाली सरसों है, नमक है, मेथी है, सौंफ है, लाल मिर्च है और ये तेल है, दो टेबल स्पून तेल है और हींग है। तो चलिए बनाते हैं गोभी, गाजर और मटर का चटपटा अचार। सबसे पहले मैं देखिए एक भगोने में गर्म पानी रखी हूँ। तो आप किसी भी बर्तन में गर्म पानी रखेंगे और ये जो गोभी, गाजर और मटर है इसको थोड़ा मुझे सॉफ्ट करना है, तो उसके लिए मुझे मैं इसको गर्म पानी में और इस गर्म पानी में ही मैं थोड़ा नमक डालूँगी ताकि ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए, पहले मैं आप इसमें पानी में गोभी डाल रही हूँ। फूल गोभी में विटामिन के होता है, ये जो हमारे शरीर के लिए काफ़ी अच्छा होता है। ये देखिए, मैं दो कटोरी इसमें गर्म पानी में गाजर भी डालूँगी और आपको पता है कि गाजर में, सभी को पता होगा गाजर में विटामिन ए काफ़ी अच्छी मात्रा में होती है और जो इसमें मसाले होते हैं उसमें भी काफ़ी विटामिन्स होते हैं जो हमारे शरीर के लिए फ़ायदेमंद होता है। हमारे खाने में वो सभी तत्व नहीं मिलते जो हमारे अंगों के लिए ज़रूरी होता है, तो हमको ये सब करना चाहिए। ये देखिए, ये मैं इसमें अब नमक, एक चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ। मुझे इसको बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, बस दो से तीन मिनट तक पकाना है। उसके बाद आपको ऐसे छन्नी स्टेनर की सहायता से इसको छान लेना है और फिर आप इसे किसी कपड़े पर या किसी थाली पर ऐसे इसको रखेंगे ताकि जो इसका पानी है अच्छे से सूख जाए। इसको मैंने थोड़ी देर के लिए धूप में भी सुखा लिया है और ये अदरक को ऐसे कद्दूकस कर लिया है और मिर्ची को मैंने बीच में से कट कर लिया है। सबसे पहले देखिए, ये कढ़ाई गरम है, इसमें मैं मसाले भूनूंगी।
दो बड़े चम्मच मैं इसमें मेथी डाल रही हूँ और एक चम्मच मैं देखिए जीरा डाल रही हूँ तो और एक चम्मच मैं इसमें सौंफ डालूँगी। तो ये हिसाब रखिए और एक चम्मच मैं पीली वाली सरसों डाल रही हूँ और एक चम्मच काली वाली सरसों डाल रही हूँ और एक चम्मच ही मुझे धनिया, खड़ा धनिया डालना है और इन सबको मुझे भूजना है। अचार में मौजूद जो मसाले होते हैं हमारे फैट को भी घटाता है। ये देखिए इसमें हल्का हल्का जो महक भी आने लगी, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। इस तरह मुझे लगातार इसको चलाते रहना है और ये अब देखिए तड़कने लगा है और मैं गैस ऑफ कर दे रही हूँ और इसको मैं अब मिक्सर में पीसूँगी। इसको बहुत ही पतला नहीं, इसको हल्का दरदरा पीसना। ये देखिए मेरा अच्छे से पीस के तैयार हो चुका है और मैं अब देखिए ये मेरा मसाला एकदम रेडी हो चुका है। अब मैं इस देखिए इधर एक कढ़ाई ली हूँ, फिर इसमें जो मैं दो बड़े वाले चम्मच मैं जो शुद्ध सरसों का तेल ली हूँ वो मैं इसमें ऐड करूँगी। तो मैंने कई बार बताया है कि मैं हमेशा अचार में शुद्ध सरसों का तेल यूज करती हूँ। ये मेरा तेल देखिए गर्म हो चुका है और मैं अब इसी गरम तेल में मुझे इसमें अदरक, देखिए मैंने कई बार बताया कि मसाले डाल के मैं अचार को ज़्यादा नहीं जलाती, लेकिन मुझे इस समय अदरक को थोड़ा फ्राई करना है तो मैं इसको फ्राई करूँगी और मिर्ची में भी जो सारे नमी है उसको मैं सुखाऊँगी तेल में। तो इस तरह मुझे थोड़ा इसको चलाते हुए लगातार इसको चलाते रहना है। आपको पता है कि अचार खाने से उपापचय की जो क्रिया होती है सक्रिय हो जाती है। इसमें मौजूद जो फाइबर्स की मदद से पाचन क्रिया जो होती है सुचारू होती है। अचार में एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होता है, तो इसलिए हमको अचार जो है थोड़ी-थोड़ी मात्रा में लेना चाहिए। और अब देखिए मैंने इसमें हल्दी पाउडर भी ऐड कर दिया है और इस तरह मुझे लगातार इसको चलाते रहना है। और सबसे ज़रूरी चीज़ है वो हींग, हींग भी मैंने ऐड कर दिया है। और ये अब मसाला जो मैंने इसको दरदरा कूटा था वो भी मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ। अचार में जो जो शरीर को फ्री रेडिएशन से सुरक्षित रखता है, इसको ये हमारे शरीर के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अगर आप नियमित मात्रा में इसका सेवन कर रहे हैं तो देखिए मैं इसमें लाल मिर्च भी अब ऐड करके इस तरह मुझे चलाते रहना है। इस अचार को आप जैसे नियमित मात्रा में एक दो टुकड़े आप ले रहे हैं तो ये आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा है। और जैसे अगर आप भर भर कटोरी खाने लगेंगे तो आपका स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहेगा। तो मैं थोड़ी थोड़ी मात्रा में, अब ये जो मैं गाजर है और ये देखिए दो कटोरी में गाजर ली थी, ये मेरा धूप में सुखाया हुआ है गाजर है, सा, सारा इसका नमी अच्छे से मतलब सूख चुका है। और ये मैं गोभी डाल रही हूँ, इसको मैं चम्मच की सहायता से ऐसे चलाते रहूँगी ताकि जो सारे मतलब मसाले हैं अच्छे से सब्जी में मिक्स हो जाए। और मैं अंत में ये देखिए मैं मटर डाल दे रही हूँ।
और इस तरह मुझे लगातार इसको चलाते रहना और मैंने नमक भी इसमें ऐड कर दिया गया है। तो हमारे खाने का स्वाद तो बढ़ाता ही है अचार। हमारे भारतीय खाने का मेन होता है अचार। अगर अचार खाने में ना हो तो हमको खाने का मज़ा ही नहीं आता है। तो खाने में अचार, पापड़ और चटनी तो ज़रूरी होना चाहिए। तो ये देखिए मेरा अचार अब एकदम रेडी हो चुका है। आप इसे तुरंत भी खा सकते हैं क्योंकि ये एकदम सॉफ्ट है, पक चुका है और वैसे आप इसको एक दो दिन धूप में सुखा के खाएँगे तो भी आपके स्वास्थ्य के लिए काफ़ी अच्छा होता है। फ्रेंड्स, ये मेरे गाजर, गोभी और मटर का चटपटा टेस्टी अचार रेडी हो चुका है। कैसा लगा आपको मेरा ये चटपटा अचार? फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you friends.